हेलो गर्ल्स, इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियो में हमने रूटीन चेकिंग पढ़ा था, उसके एडवांटेजेस एंड ऑब्जेक्टिव हमने पढ़े थे और वाउचिंग और उसके ऑब्जेक्टिव हमने पढ़े थे। Now the next topic is voucher. अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे। स्टार्ट लेते हैं। A voucher is the documentary evidence of a transaction. It can be a receipt, an invoice, a bill or any other documentary evidence. देखिए जो वाउचर होता है वो क्या होता है, एक तरह से डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होता है। एविडेंस मीन्स एक प्रूफ होता है ये जानने के लिए कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कोई ट्रांजैक्शन हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। तो जो वाउचर होता है क्या होता है, जो भी ट्रांजैक्शन हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अकर होती है डेली बेसिस पर, उसकी एक डॉक्यूमेंट्री रिसिप्ट होना, उसको हम क्या कहते हैं, वाउचर। मीन्स जहाँ भी वो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड की जाएगी वो क्या होगा, वाउचर कहलाएगा। Whenever somebody buy anything from the market, the seller gives him a receipt or cash memo which is proof of the transaction that is made and on the basis of which both the buyer and the seller make an entry in their books of account. जब भी कोई भी मार्केट से कोई, कोई बाय सेलर है, अगर वो कोई चीज़ बेचता है, कोई गुड बेचता है और कोई सामने वाली पार्टी खरीदती है, तो वो क्या करेंगे, दोनों अपनी अपनी ट्रांजैक्शंस किसमें, वाउचर में रिकॉर्ड करेंगे और उसी के बेसिस पर क्या करेंगे, वो अपने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में ट्रांजैक्शंस करेंगे। क्लियर है वाउचर। नेक्स्ट है हमारे पास काइंड्स ऑफ वाउचर। मींस जो वाउचर्स होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं। देखिए टैली में जो वाउचर्स होते हैं वो बहुत टाइप के होते हैं, मतलब उसके फाइव और सिक्स टाइप्स के वाउचर होते हैं। पेमेंट वाउचर आप लोगों ने किया भी होगा, payment voucher, receipt voucher, contra voucher, journal voucher, purchase voucher, sales voucher, sales return and purchase return, ठीक है। बट अगर हम ऑडिट में बात करें, ऑडिटिंग में बात करें, तो हमारे voucher two type, mainly two types के होते हैं। First is primary voucher. Primary voucher क्या होता है, देखिए, a written, written evidence in original of any transactions is called primary voucher. एक, uh, एक एविडेंस जो कि ओरिजिनल एंट्री को बताता है, जो कि ओरिजिनल जिसमें ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती है, वो हमारा प्राइमरी वाउचर होता है। समझ गए। जैसे हमने अगर कोई ट्रांजैक्शन हुई, मान लो मैंने गुड्स खरीदी हैं और उस जो भी मैंने गुड्स खरीदी हैं उनको मैं अगर अपने कहीं भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में मेंशन कर रही हूँ तो वो हमारे लिए क्या बन जाएगा, मेरे लिए बन जाएगा प्राइमरी वाउचर, ठीक है। एक तरह से इनवॉइस होता है, एक रिटर्न प्रूफ होता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन अगर हुई है या नहीं, उसका एक प्रूफ होता है। नेक्स्ट है हमारे पास सब्सिडरी वाउचर। देखिए सब्सिडरी वाउचर क्या होता है, in case the primary voucher is not available, copies thereof or related documents are produced in support or subsidiary evidence is made available to establish the authenticity of the transaction to the satisfaction of the auditor. Subsidiary voucher होता है इन केस अगर हमारे पास प्राइमरी वाउचर्स अवेलेबल नहीं होता है तो हमें क्या, हमारे पास क्या होता है, उस तरह की कोई उससे रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट्स होना, किसी तरह की कोई कॉपी होना प्राइमरी वाउचर से रिलेटेड, तो वो हमारे किसमें काउंट हो जाता है, सब्सिडरी वाउचर में काउंट हो जाता है, ठीक है। मीन्स प्राइमरी वाउचर की एब्सेंस में सब्सिडरी वाउचर जो हमारा काम करता है उसको हम सब्सिडरी वाउचर कहते हैं। मीन्स कोई रिलेटेड कॉपी ले लो, कोई डॉक्यूमेंट्स ऐसा जहाँ पे हमने ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड की हुई हो, उसको हम सब्सिडरी वाउचर कहते हैं, ठीक है। और ये हमें क्या बताता है, ऑथेंटिसिटी बताता है एक तरह से हमारी, कि जो हमारी गुड्स या फिर जो ट्रांजैक्शन हुई है वो ऑथेंटिक है या नहीं हुई है, ये हमारा बताता है। और जिससे क्या है, जो ऑडिटर सेटिस्फाई होता है उस ट्रांजैक्शंस को देखकर, उस डॉक्यूमेंट को देख के। ओके, नेक्स्ट चलते हैं आगे। नेक्स्ट है एग्जामिनेशन ऑफ वाउचर। अब देखिए जो पहले हमने पढ़ा था वो था वाउचिंग, मीन्स जो वाउचिंग होती है कैसे की जाती है। अब है ये जो वाउचर की एग्जामिनेशन कैसे होती है, मीन्स अगर हमें आ, हम वाउचर बना रहे हैं, हमारे पास वाउचर्स हैं, तो एक ऑडिटर उसकी एग्जामिनेशन कैसे करेगा at the time of auditing. At the time of examination of vouchers the auditor needs to keep in mind that, कुछ पॉइंट उसको ध्यान में रखने हैं ऑडिटर को। First is the voucher is issued to the organisation और इट्स ऑनर। जो वाउचर होना चाहिए वो ऑर्गेनाइजेशन को इशू होना चाहिए और उसके ऑनर को होना चाहिए, ठीक है, मतलब उनसे रिलेटेड ही होना चाहिए। Next is it is related to the business of the organisation और एंटरप्राइज। जो हम वाउचर बनाएँगे वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होना चाहिए और एंटरप्राइज से रिलेटेड होना चाहिए। Next is the voucher is made on a printed form. जो वाउचर होना चाहिए प्रिंटेड फॉर्म में होना चाहिए। Next is the voucher is dated and the date is related to the transactions recorded in the books of accounts. जो वाउचर होना चाहिए, वाउचर पे पर्टिकुलर एक डेट मेंशन होनी चाहिए और वही डेट मेंशन होनी चाहिए जिस भी डेट को जो ट्रांजैक्शन हुई है वो रिकॉर्ड की गई है बुक्स ऑफ अकाउंट में। Okay, next is the amount in the voucher is both in figures and in words. जो भी वाउचर में अमाउंट रिकॉर्डेड होगी वो वर्ड्स में भी होनी चाहिए और फिगर्स में भी होनी चाहिए। Next is the amount, sorry, the voucher is signed by a person who is authorised to do so. जो वाउचर uh, होना चाहिए प्रॉपर एक साइंड होना चाहिए बाय अ पर्सन जो कि उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है या फिर जिसने वो ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की है, मीन्स कंसर्न अथॉरिटी से वो वाउचर साइन होना चाहिए। The amount and description in the voucher must tally with the same in the books of account where the transaction is recorded. जो भी इंफॉर्मेशन हमारे वाउचर में अवेलेबल है वही सेम इंफॉर्मेशन हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हमने रिकॉर्ड की है या नहीं की हुई है, ये हमें टैली करना चाहिए, ठीक है, एग्जामिनेशन के टाइम पर, ऑडिटिंग के टाइम पर। Next is the auditor should not take any help from any member of the staff of the client while vouching the entries by checking voucher. जो भी ऑडिटर को क्या करना चाहिए, किसी भी तरह की हेल्प वाउचर की रिकॉर्डिंग एग्जामिनेशन करते टाइम किसी भी तरह की कोई हेल्प नहीं लेनी चाहिए, कोई भी उसका जूनियर स्टाफ हो या फिर कोई भी मेंबर हो ऑर्गेनाइजेशन का या फिर कोई क्लाइंट हो उससे। ओके, आगे बढ़ते हैं।
Now next topic है हमारे पास difference between routine checking and vouching. अब देखिए रूटीन चेकिंग और वाउचिंग में क्या डिफरेंस है। हमने पहले पढ़ा था प्रीवियस वीडियो में रूटीन चेकिंग क्या होती है, वाउचिंग क्या होती है। अब यहाँ पे हम डिफरेंस पढ़ते हैं। अब देखिए रूटीन चेकिंग में first is it is the checking of costing, carry forwards, posting and balancing. जो रूटीन चेकिंग होती है उसमें मेनली हम क्या कहते हैं, क्या देखते हैं, वही ना अरिथमेटिकल एक्यूरेसी है या नहीं, अगर हम जो कॉस्ट कितनी आ रही है और जो हम बैलेंसेस कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं वो इजीली हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, पोस्टिंग्स क्या क्या है और बैलेंसेस, टोटल बैलेंस, सब टोटल्स, ये सब हम चेकआउट करते थे रूटीन चेकिंग में। वाउचिंग में देखिए फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट है it is checking of the validity, authenticity and accuracy of the entries in the books of account. जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एंट्री हुई है वो वैलिड है या नहीं है, ये हम वाउचिंग में चेक करते हैं। Now routine checking में सेकंड पॉइंट देखिए, concern with checking of arithmetical accuracy of books of original entry. वही मैंने बताया अरिथमेटिकल एक्यूरेसी चेक करती है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो भी रिकॉर्डिंग होती है ट्रांजैक्शंस। Now vouching में concern with an examination of documentary evidence या voucher with entries in the books of accounts. ये चेकआउट करती है कि जो एविडेंस है, मीन्स जो जहाँ पे भी हमारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड हुई है वो प्रॉपर मेंटेन किए हुए वाउचर या नहीं बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, ठीक है, एंट्री उनकी हुई है या नहीं। Now the last point is routine checking में देखिए narrow concept which involves merely checking of books of accounts. ये हमारा ये रूटीन चेकिंग एक नैरो कंसेप्ट है जिसमें सिर्फ इतना इंक्लूड होता है कि हम चेकिंग करते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स की, ठीक है, एक्यूरेसी वगैरह चेक करने के लिए। बट वो वाउचिंग में देखिए broader concept which involves not only checking books of accounts but also verifying source of transactions with the entries made. ये एक ब्रॉडर कंसेप्ट होता है, इसमें सिर्फ चेकिंग इन्वॉल्व नहीं होती है, इसमें सोर्सेज भी इन्वॉल्व होते हैं कि हम जो ट्रांजैक्शंस हो रही हैं वो कहाँ से हो रही हैं, कहाँ से आ, हम उसको मतलब प्रॉपरली एक वेरीफाई करते हैं पूरी ट्रांजैक्शंस को शुरू से लेके एंड तक, बिगनिंग से लेके एंड तक हम ट्रांजैक्शंस को वेरिफिकेशन करते हैं। Okay, now the next topic is vouching of purchase book. अब देखिए डिफरेंट डिफरेंट बुक की और डॉक्यूमेंट्स की वाउचिंग कैसे की जाती है उसके स्टेप्स फर्दर हमें बताए हुए हैं। तो first is vouching of purchase book. अब देखिए परचेज बुक के टाइम पे हम उसकी वाउचिंग हम कैसे करेंगे। Transactions relating to credit purchase are recorded in purchase book. The main objective of vouching purchase book is to ensure that all the goods purchased during the year are being received and the client makes payments only for the goods being delivered by the supplier. जो परचेज बुक की वाउचिंग होगी वो देखिए जो मेन ऑब्जेक्टिव होगा उसका क्या होगा, ये इंश्योर करना कि जो गुड्स परचेज की है ड्यूरिंग the year, मतलब पूरे साल के दौरान वो हमें रिसीव हुई है या नहीं हुई है, हमने सेलर को पेमेंट की है या नहीं की है। मतलब अगर एक पार्टी परचेज़ कर रही है और दूसरी पार्टी सेल कर रही है तो ये इंश्योर करेंगी दोनों दोनों पार्टीज़ अपने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में और अपने अपने ऑर्गेनाइजेशन में कि हमें गुड्स रिसीव हुई है या नहीं हुई है, और सामने वाली पार्टी दिखेगी कि हमें पेमेंट हुई है रिसीव या नहीं हुई है। The auditor before vouching the purchase book should satisfy himself about the effectiveness of the internal check and control system relating to purchases. हमें परचेज बुक की वाउचिंग करने से पहले ये इंश्योर करना चाहिए कि ये जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन का इंटरनल चेक सिस्टम है, कंट्रोल सिस्टम है, वो परचेज से रिलेटेड है या नहीं है, इफेक्टिव हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है। While vouching purchase book the auditor should consider the following books following points. देखिए, जब वाउचिंग करेंगे परचेज बुक की तो ऑडिटर को कुछ बातें ध्यान में रखनी है, वो क्या है। First, the auditor should carefully check the entries in the purchase book with the purchase invoices. जो ऑडिटर होगा वो केयरफुली चेक करेगा जो भी परचेज की एंट्रीज होंगी परचेज बुक में, ठीक है, और इनवॉइस में। While examining the purchase invoice the auditor should pay attention to the following points. जब वो परचेज इनवॉइस एग्जामिन करेगा, चेकआउट करेगा, उसको कुछ बातें ध्यान में रखनी है। First is invoice are the name of the client. Invoice में क्लाइंट का नेम है या नहीं है ये देखाएगा, ये एग्जाम एग्जामिनेशन करेगा, उसमें एग्जामिन करेगा। Next is the date of the invoice should relate to the period under audit. जो भी डेट है उस इनवॉइस में वो चेक करेगा कि उस पीरियड के दौरान है वो डेट या नहीं है। मीन्स अगर हम फैब में कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो इनवॉइस के अंदर फैब से रिलेटेड डेट है या नहीं है, ठीक है, मीन्स कोई और डेट तो नहीं है। Next is the name of the creditor in the invoice agrees with the name entered in the purchase book. जो भी इनवॉइस में क्रेडिटर का नेम है वही परचेज बुक में है या नहीं, ये भी फाइंड आउट करेगा, ये भी देखेगा। Now the next is orders should be placed by a responsible officers and there should be another responsible officer to pass the invoice for payment. कि जो जहाँ भी कोई रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर ने हमें ऑर्डर प्लेस किया है तो नेक्स्ट जो अनदर रिस्पॉन्सिबल पर्सन है वो उस पेमेंट को अगर कर रहा है या नहीं कर रहा है, उसके पास पेमेंट हो गई है या नहीं। Next is invoice should be initiated by the invoice clerk as being check. जो इनवॉइस होना चाहिए प्रॉपरली क्लर्क स्टाफ से चेक्ड होना चाहिए, ठीक है। Now the second point is the auditor should voice the entries in the purchase book with the invoice, copies of order placed, goods inward book and delivery notes. जो ऑडिटर होगा वो ये सब भी वाउच करेगा, ये सब भी चेकआउट करेगा कि परचेज बुक में प्रॉपर इनवॉइसेज मेंटेन हैं, बने हुए हैं या नहीं, कॉपीज़ ऑफ ऑर्डर प्लेस, जो भी हमने ऑर्डर प्लेस किया था उसकी एक प्रॉपर कॉपी हमने रखी हुई है या नहीं। गुड्स इनवर्ड बुक, इनवर्ड, अब देखिए गुड्स इनवर्ड, गुड्स इनवर्ड हम किस केस में बनाएंगे, जब परचेज करने वाली पार्टी गुड्स को मंगवाएगी, गुड्स का ऑर्डर प्लेस करेगी, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर गुड, गुड्स आएंगी। तो गुड्स इनवर्ड बुक हम At the time of purchase बनाएँगे। And the delivery note, delivery notes मतलब डिलीवरी नोट क्या कौन बनाएगा, सामने वाली पार्टी बनाएगी, ये बताने के लिए कि उसने गुड्स डिलीवर की है या नहीं की है। Next is he should ensure that only credit purchases are record in the purchase book. उसको ये भी इंश्योर करना है ऑडिटर को कि जो परचेज बुक में ओनली क्रेडिट परचेजेज ही रिकॉर्ड हों। Next is he should also ensure that purchase of capital book, capital goods that is purchase of plant and machinery और any capital assets are not entered in purchase book. Auditor को ये इंश्योर करना चाहिए कि जो परचेज ऑफ कैपिटल गुड्स हैं, जो कैपिटल गुड्स की परचेजेज हैं वो हमारी परचेज बुक में इंक्लूड नहीं होंगी। जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी हमने परचेज करी या कोई भी कैपिटल एसेट हमने परचेज करी तो वो हमारी परचेज बुक में इंक्लूड नहीं होंगी। But instead they should be accounted in fixed assets account, लेकिन हम उसमें उसको फिक्स्ड एसेट अकाउंट्स में रख सकते हैं, ठीक है, कैपिटल गुड्स को उसकी वाउचिंग हम फिक्स्ड एसेट अकाउंट्स में कर सकते हैं। Next is auditor should check the total totaling and costing of the purchases books and ensure that all the taxes, octroi and freight are added to the purchases and trade discounts allowed are deducted. जो ऑडिटर है वो ये चेक करेगा कि किसी भी तरह की जो टोटलिंग है, कॉस्टिंग है परचेज की, वो अच्छे से हुई है या नहीं हुई है, सारे उसमें टैक्सेस इन्वॉल्व हैं या नहीं हुई, ये भी इंश्योर करेगा auditor at the time of the vouching of purchase book. Next is last one is when directors or partner purchases goods for personal use, auditor should ensure that such purchases are charged to their personal account. अगर कोई डायरेक्टर और या कोई पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन का कोई पर्सनल यूज़ के लिए कोई चीज़ खरीदता है, कोई परचेजेस करता है, तो ऑडिटर को ये इंश्योर करना है कि वो परचेजेस और जो उसके चार्जेस हैं वो, अ, उस, अ, पर्टिकुलर पर्सन के पर्सनल अकाउंट में इन्वॉल्व हों। Okay, next is vouching of sales book. अब देखिए पहले हमने किया वाउचिंग ऑफ परचेज बुक, उसी तरह से हम, अ, सेल्स बुक की वाउचिंग करते हैं। Uh, vouching of sales is done by the examining the copies of invoices. The seller sends an invoice to the buyer. जो सेलर होता है इसमें एक इनवॉइस सेंड करता है बायर को, मीन्स खरीदने वाले को, with every sale of good, जो भी उसने गुड सेल करी है, and a copy of invoice is retained by the seller, और जो भी कॉपी उसने रखा रखी हुई होती है इनवॉइस की वो सेंड करता है, which is evidence of the sale having been made. वो एक तरह से एविडेंस होता है, एक प्रूफ होता है ये बताने के लिए कि कौन-कौन सी गुड्स की कितनी सेल हमने की है, ठीक है, सामने वाली पार्टी से हुई है। इसमें देखिए किस, अ, क्या क्या, अ, वाउचिंग होगी, किस किस चीज़ को हम चेकआउट करेंगे सेल बुक में। First is the order received and the related correspondence must be examine. जो भी ऑर्डर रिसीव होगा और उससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी होगी वो सब एग्जामिन किया जाएगा। Next is the sales recorded a few weeks before the ends of the financial year and for a similar period is the beginning of the new year should be checked very carefully. अगर कुछ फाइनेंशियल ईयर के थोड़े टाइम के, थोड़े टाइम पीरियड के जस्ट पहले ही अगर कोई सेल हुई है तो उसको नेक्स्ट न्यू ईयर में मतलब क्या न्यू फाइनेंशियल ईयर में उसको अच्छे से चेकआउट करेंगे, ठीक है, चेक करेंगे very carefully. Next is the rate of trade discount also needs to be check. अगर हमने किसी तरह की ट्रेड डिस्काउंट दिया है सामने वाली पार्टी को तो उसका भी जो रेट होगा वो हमें मेंशन करना है to ascertain that it conforms to the accepted norms and is agreed in the sales agreement. और ये हमें कंफर्म करना है कि वो सेल्स एग्रीमेंट में हमारे इन्वॉल्व है या नहीं है, सेल्स एग्रीमेंट में आता एग्रीड है उसकी, मतलब जितनी भी टर्म एंड कंडीशंस हैं उसके अकॉर्डिंग है या नहीं है वो जो डिस्काउंट हमने दिया है। Okay, next is goods sent on consignment and goods sent on approval rate are not deemed to be actual sale. अगर हमने कंसाइनमेंट पे सेल की है गुड्स और तो वो एक्चुअल सेल नहीं मानी जाएगी। कंसाइनमेंट, अब देखिए गुड्स ऑन कंसाइनमेंट क्या होती है, कंसाइनमेंट सेल वो होती है जो हम हम किसी के बिहाफ पर करते हैं, मीन्स हम डायरेक्ट सामने वाली पार्टी को वो सेल नहीं करते, हम उसके बीच में एक थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो सेल होगी वो एक्चुअल सेल नहीं मानी जाएगी, उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। Next is it should be seen that capital sales have not been treated as revenue sale. ये भी देखे, ये भी मतलब उसमें चेकआउट करेगा जो कैपिटल सेल्स होंगी वो रिवेन्यू सेल्स को ट्रीटेड किया, मतलब उसमें कैपिटल सेल्स रिवेन्यू सेल को ट्रीट नहीं करेगी, मीन्स उस तरह को उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। Next is the auditor should check the postings of the sale book and examine the posting to ledger account. Auditor ये भी चेकआउट करेगा जितनी भी सेल्स बुक से के रिगार्डिंग पोस्टिंग है वो लेजर्स अकाउंट में हुई हैं या सेम नहीं हुई है, मतलब same entries same postings sales book से लेजर्स अकाउंट में ट्रांसफ़र हुई हैं या नहीं हुई है, ये भी ऑडिटर ध्यान रखेगा and at the time of the vouching of sales book. Next है हमारे पास वाउचिंग ऑफ जर्नल प्रॉपर। अब देखिए जो जर्नल बनता है हमारा उसकी वाउचिंग एक ऑडिटर कैसे करेगा। First is opening entry. Opening entry में देखिए क्या देखेगा वो, these entries can be vouched by checking the balance sheet of the previous year and the working paper of the current year. ये जो इस तरह जो ओपनिंग एंट्रीज होती हैं वो या तो बैलेंस शीट की प्रीवियस ईयर की बैलेंस शीट से वो देखेगा, चेकआउट करेगा, और ये करंट ईयर के वर्किंग पेपर्स जो मीन्स करंटली चल रही हैं उससे चेकआउट करेगा, ठीक है, अगर कोई ओपनिंग एंट्री होगी तो। और एग्रीमेंट भी इसमें देखा जाएगा जो क्लाइंट और वेंडर के बीच में कोई न्यू एग्रीमेंट हुआ होगा और उस चीज़ को भी एग्जामिन करेगा ऑडिटर, ठीक है। नेक्स्ट is closing entry. किसी भी तरह की अगर कोई क्लोजिंग एंट्री है तो closing entries are the ones that are passed for closing and transferring balances from the nominal account to the profit and loss account. Closing entry कब होती है? जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो नॉमिनल अकाउंट्स का जो बैलेंस है वो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं, तब हमारी क्लोजिंग एंट्री होती है, ठीक है। तो ये भी एग्जामिन करेगा, ये भी चेकआउट करेगा auditor. Next is bad debts. अब देखिए बैड डेब्ट्स के रिगार्डिंग जितने भी प्रोविजंस होंगे, ठीक है, वो भी चेकआउट किए जाएँगे, ठीक है। जो हमारी the auditor must check that the provisions for bad debts is based on the procedure establish in the company. Means जो ऑडिटर है वो ये चेकआउट करेगा कि जो प्रोविजंस है रिगार्डिंग बैड डेब्ट्स वो अच्छे से इस्टेब्लिश है, प्रोसेस मतलब प्रॉपरली प्रोसीजर है उसका कंपनी में या नहीं, और मतलब एडिक्वेसी और उस तरह का जो प्रोसीजर है प्रोविजंस बनाने का वो अच्छे से किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, ये चेकआउट करेगा। Next is depreciation. Depreciation देखिए, अब डेप्रिसिएशन के रिगार्डिंग में to vouch the entries for provisions for depreciation. Depreciation के रिगार्डिंग जितनी भी प्रोविजंस बनी होंगी उनको भी वाउच करेगा, चेकआउट करेगा। It is important to have information about the nature of the assets, their estimated effective life and the basis on which such provisions has been made. Depreciation के टाइम प्रोविजन बनाते टाइम देखिए हमें पता होना चाहिए जो एसेट्स है वो किस किस नेचर की है, उसकी एस्टिमेटेड लाइफ कितनी है और उसका जो प्रोविज़न है वो किस बेसिस पर बनाया जा रहा है, ठीक है। डेप्रिसिएशन के टाइम पे ऑडिटर को ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट is adjusting entries. जितनी भी हमारी एडजस्टिंग एंट्रीज हैं वो हमारी प्रॉपरली मेड की जा रही है या नहीं। Entries relating to provisions for doubtful debts and bad debts, इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है? Prepaid and outstanding expenses, accrued and unearned income, depreciation and reserves and allocates between capital and revenue fall under this category. Means ये जो मैंने अभी नाम बताई वो सब इसमें इस कैटेगरी में आते हैं एडजस्टिंग एंट्रीज में, ठीक है। Next is transfer entries. Transfer entries में देखिए क्या इन्वॉल्व है। Such entries are those that are transferred from one account to another through the medium of the journal. अगर कोई एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में अकाउंट में किसी एंट्रीज की गई है, कोई ट्रांसफ़र की गई है एंट्री, तो वो भी प्रॉपरली चेकआउट होगी। Next is last is consignment transaction. अगर कोई कंसाइनमेंट ट्रांजैक्शन है, मैंने बताया ना किसी के बिहाफ पर अगर कोई ट्रांजैक्शन हुई है, कोई सेल हुई है, तो वो भी इसमें रिकॉर्ड की जाएगी। उसकी प्रॉपर परफॉर्मा इनवॉइस का होना चाहिए, कॉरस्पॉन्डेंस होना चाहिए, account sales received and the contract with consignee, proper consignee के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो सब चेकआउट करेगा auditor at the time of vouching the journal proper. Next हमारे पास है वाउचिंग ऑफ क्रेडिटर्स लेजर। अब देखिए क्रेडिटर के टाइम पर, मतलब क्रेडिटर का लेजर चेक करते टाइम ऑडिटर को क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है। First is the opening balance of the account should be checked with the audited balance of the previous year. Opening balance जो होगा अकाउंट्स का वो भी चेक किया जाएगा audited balance of the previous year. Means जो भी प्रीवियस ईयर में हमने बैलेंस चेकआउट किया था ऑडिटर ने, वो ओपनिंग बैलेंस दोबारा से चेक करेगा, ठीक है। Next is all the supporting books. जितनी भी बुक्स हैं, namely purchase book, goods outward book, bill payable book, cash book, discount register, allowance book need to be carefully examined. ये सारी बुक्स अच्छे से एग्जामिन करेगा auditor. Next is all the entries examine should be ticked marked and transfer entry should be checked in the journal. जो भी एंट्रीज एग्जाम एग्जामिन हो जाएंगी, जो भी चेकआउट हो जाएंगी, उसको प्रॉपरली टिक मार्क करेगा ऑडिटर और जो ट्रांसफ़र एंट्री होगी उसको अच्छे से चेक करेगा, ट्रांसफ़र करेगा। Next is additions and calculation in the account should be check. जो भी एडिशंस हुई होंगी या कैलकुलेशन हुई होगी क्रेडिटर के लेजर में वो भी चेकआउट करेगा auditor. Next is there should be correspondence with the creditors and the amount due to them should be confirmed with them. अगर कोई क्रेडिटर के साथ कोई ऐसी कॉरस्पॉन्डेंस डील हुई है या फिर कोई अमाउंट है जो ड्यू रहती है वो भी कंफर्म करेगा auditor. Next is if the balance due to any creditor has been outstanding for a number of years. अगर कोई ऐसा बैलेंस है क्रेडिटर का जो नंबर ऑफ ईयर्स है, मतलब काफ़ी सालों से ड्यू है, अभी नहीं दिया गया है, आउटस्टैंडिंग है, आ, मतलब जो अभी रह गया है पे करना, then the reasons for non payment of the same should be investigated. तो उस पेमेंट के ना होने का रीज़न भी इन्वेस्टिगेट किया जाएगा। मीन्स अगर ऑर्गेनाइजेशन में किस, किसी क्रेडिटर के पैसे काफ़ी सालों से नहीं दिए हैं तो उसकी जो रीज़न है पेमेंट ना करने का वो भी इन्वेस्टिगेट किया जाएगा बाय the auditor और by the investigation. Next is the total of the all account in this ledger should be tallied with the balance in the bought ledgers adjustment accounts in the journal ledger. जितना भी टोटल होगा अकाउंट, अकाउंट्स का इन लेजर्स का वो टैली किया जाएगा प्रॉपरली जो भी लेजर्स के बैलेंस होंगे इन जर्नल लेजर्स में। Okay, next is vouching of bill receivable book. अब देखिए जो बी आर बुक्स होती हैं उनकी वाउचिंग के टाइम पे हमें क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है। The auditor should proceed as follow while vouching the bill receivable book. First is check the matured bill for which payment have been received. जो हमारे पास मैच्योर्ड बिल होंगे जिसकी हमें पेमेंट रिसीव हुई है वो हम चेक आउट करेंगे। Next is compare the bills received by the due date with the entries in the cash book. जब हमें वो, अ, बिल रिसीव हुआ है और उसकी ड्यू डेट क्या है ये हम चेकआउट करेंगे एंट्रीज में बुक्स ऑफ अकाउंट्स की कैश बुक में, ठीक है। Next is check the cash book and the bank passbook for the bill that have been discounted. जो भी बिल डिस्काउंट हुआ है उसकी कैश बुक और बैंक पासबुक हम चेक करेंगे। Next is for the bill that have been dishonoured the relevant entries in the financial books need to be examined. जो भी बिल हमारा डिसऑनर हुआ है उसकी जितनी भी रेलिवेंट एंट्रीज हैं वो फाइनेंशियल अकाउंट्स में, फाइनेंशियल बुक्स में हम वो भी एग्जामिन करेंगे, वो भी चेकआउट करेंगे। And the last one is in case of bill in hands that have not matured. अगर हमारे पास कोई ऐसा बिल है जो अभी मैच्योर नहीं किया गया है, the auditor must verify that such bills are with the clients. वो ऑडिटर को चाहिए कि वो बिल जो है वेरीफाई कराए auditor with the help of clients, और मतलब क्लाइंट्स के बिल से वो बिल एक बार वेरीफाई कराए। Okay, so thank you girls.